Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे शेयर करेंगे एरेंथेमम पुलकेनम, जिसको ब्लू एरेंथेमम या ब्लू सेज के नाम से भी जानते हैं। इस पे ब्यूटीफुल ब्लू कलर के फ्लावर्स आते हैं और एरेंथेमम में डिफरेंट स्पीशीज़ होती हैं जिनके कलर्स भी डिफरेंट होते हैं। तो ये जो plant है, जब इस पे कलियां बनना शुरू होती हैं तो कुछ इस तरह से गुच्छे में बहुत सारी कलियां बनती हैं और फरवरी मार्च में इसमें फ्लावर्स आते हैं, कहीं कहीं फरवरी में ही आ जाते हैं। और हमारे यहाँ अभी जैसे मार्च स्टार्ट हो चुका है तो मार्च से इसकी फ्लावरिंग हो रही है। कलियाँ काफ़ी टाइम से बनना शुरू हो जाती हैं और कलियाँ से फ्लावर तक का जो टाइम होता है वो थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, तो थोड़ा सा पेशेंस ज़रूरी है, थोड़ा सा वेट कीजिए। तो जैसे कि हमने इस पर कई वीडियो शेयर की हुई है, रेनी सीजन में इस plant को लेकर वीडियो शेयर की थी किस तरह से आपको plant को घना बनाना है। और जब plant घना बनता है यानी कि ज़्यादा ब्रांचेज आती हैं, ज़्यादा टहनियाँ बनती हैं, तो उसमें फ्लावरिंग भी ज़्यादा होती है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि एक टहनी पर अगर इस तरह से चार पांच कलियों का गुच्छा बना है, यानी जो फ्लावर स्पाइक इसमें बन रही हैं, तो वो इसमें एक टहनी पर ही दो तीन फ्लावर स्पाइक बनेंगी या चार पांच भी बन सकती हैं, छः सात भी बन सकती हैं, जैसे आपका plant है। यानी जितना हेल्दी plant उतनी ही घना उसका गुच्छा बनता है। तो अगर हमें plant को घना बनाना है, बुशी बनाना है, तो हमें plant को रेनी सीजन से तैयार करना होता है। एक बहुत छोटी सी चार से पाँच इंच बड़ी कटिंग को हमने लास्ट ईयर इसी समय ग्रो किया था, आपसे शेयर भी किया था। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो मिल जाएगी, ज़रूर चेक कीजिए कि किस तरह से चार पाँच इंच बड़ी कटिंग को ग्रो करने के एक साल के अंदर ही इतना हेल्दी plant भी बन गया, इतनी सारी ब्रांचेस भी बन गई और इतनी अच्छी फ्लावरिंग भी हमें मिल गई। ढेर सारे फ्लावर्स plant पे आए हुए हैं और plant जो है बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट इस plant को नहीं होती है, यानी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र आप नहीं दीजिए। साल में तीन चार बार ही फर्टिलाइज़र देने से plant अच्छी ग्रोथ कर जाता है। बस इस plant में हमें एक थोड़ी सी कमी लगी और वो कमी शायद पॉट की वजह से है। ये जो पॉट है ये एट इंचेस का पॉट है और plant को हमने इतना घना बना दिया, इतनी ज़्यादा ब्रांचेस बना दी कि plant को अब ये पॉट जो है ये थोड़ा छोटा रह गया है। और इसको पानी की कमी जब महसूस होती है तो सारी पत्तियां ये मुरझाने सी लगती हैं, plant गिरा गिरा ढला ढला सा महसूस हो जाता है। लेकिन इसमें plant की कोई कमी नहीं है, इसमें कमी हमारी है कि हमने plant से एक्सपेक्ट किया कि वो हमें बहुत सारी टहनियाँ बना कर दे और फिर उन हर टहनी पे फ्लावर्स दे। तो जब plant को इतनी मेहनत करनी है तो उसको उस हिसाब से खाद भी चाहिए, उसको इस हिसाब से पानी भी चाहिए। तो इसीलिए अब हमने इस plant को डिस्टर्ब नहीं किया। अभी कुछ दिन पहले इसी पर वीडियो शेयर की थी, फर्टिलाइज़र ऐड कर दिया था क्योंकि फ्लावरिंग शुरू होने वाली थी। अब इसमें फर्टिलाइज़र इसलिए ऐड नहीं कर सकते, कटिंग्स भी सेम पॉट में लगाई हुई हैं छोटी छोटी छोटी, तो उससे क्या हो रहा है, अगर हम इसमें गुड़ाई करके फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे तो वो कटिंग्स भी डिस्टर्ब हो जाएंगी, जबकि हमें उन्हें अलग कर देना चाहिए था, लेकिन टाइम नहीं मिला तो इसीलिए इसको आने दिया। अब देखिए plant पे आपको पत्तियां कम दिखाई दे रही होंगी तो आपको लगेगा कि कहीं ये plant बेकार तो नहीं है क्योंकि सब पत्तियां तो झड़ी हुई हैं, तो ये नेचुरल है।
जैसे कि अगर ये plant पॉट में ग्रो किया हुआ है तो इसकी पत्तियाँ कम हो जाएंगी और plant फ्लावरिंग पर फोकस करेगा। और देखिए यहाँ से न्यू शूट्स भी आ रही हैं कुछ कुछ ब्रांचेज में। और अगर यही पॉट ज़मीन में लगाया होता तो ज़मीन में इतनी ज़्यादा पत्तियाँ नहीं झड़ती हैं, क्योंकि एक तो फैलने के लिए काफ़ी जगह मिल जाती है मिट्टी में और उसकी पत्तियां पौधे पर बनी रहती हैं। लेकिन पॉट में अगर आप ग्रो कर रहे हैं तो पत्तियां कम हो जाएंगी क्योंकि plant फ्लावरिंग पे फोकस कर रहा है। अब ये छोटे-छोटे जो पौधे आप देख रहे हैं ये वही कटिंग्स हैं जो हमने ट्रिमिंग करते समय, प्रूनिंग करते समय plant की इसी पॉट में ही लगा दी थी, फेंकी नहीं थी। छोटी-छोटी जो कटिंग्स थी तो उनसे भी नए प्लांट्स बन चुके हैं। और इस टाइम आप देखिए काफ़ी हेल्दी है, जबकि plant अभी केवल 1 साल का है। रेनी सीजन में plant की प्रूनिंग कटिंग कीजिए तो plant घना बनेगा। मिट्टी की गुड़ाई करके साल में 3 या 4 बार आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल देंगे तो बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। और धूप कम से कम 4 घंटे की ज़रूरी है, ज़्यादा से ज़्यादा फुल डे सनलाइट में रखिए। Thank you.